The amber room, ये स्वर्ण जड़ित कमरा जो रत्नों से भरा हुआ था और दुनिया का आठवां आश्चर्य करार दिया गया। ये कमरा जो कभी शांति का प्रतीक था, नाजियों द्वारा चुरा लिया गया था और फिर हमेशा के लिए गायब हो गया। The amber room का निर्माण 1701 में शुरू हुआ था। ये मूल रूप से प्रेशिया के राजा फ्रेडरिक फ़र्स्ट के घर चार्लटनबर्ग पैलेस में स्थापित किया गया था। वास्तव में एक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग कमरा जर्मन बारोक मूर्तिकार एंड्रियस श्लूटर द्वारा डिज़ाइन किया गया था और डेनिश एम्बर शिल्पकार गॉटफ्राइड वोल्फ्राम द्वारा बनाया गया था। पीटर द ग्रेट ने एक यात्रा पर कमरे की प्रशंसा की और 1716 में प्रेशिया के राजा तब फ्रेडरिक विलियम फ़र्स्ट ने इसे पीटर को उपहार के रूप में प्रस्तुत किया। और फिर एम्बर रूम को 18 बड़े बक्सों में रूस भेज दिया गया और एक यूरोपीय कला संग्रह के एक भाग के रूप में सेंट पीटर्सबर्ग के विंटर हाउस में स्थापित किया गया। 1755 में जरीना एलिजाबेथ के कमरे को पुश्किन में कैथरीन पैलेस में इसे स्थानांतरित करने का आदेश दिया गया। 18वीं सदी में ये कमरा लगभग 180 वर्ग फुट में फैला हुआ था और 6 टन एम्बर और अन्य कीमती पत्थरों से ये चमक रहा था और स्वर्ण जड़ित था। इतिहासकारों का अनुमान है कि उस समय कमरे की कीमत आज के डॉलर के अनुसार 142 मिलियन डॉलर थी। 22 जून 1941 को एडोल्फ हिटलर ने ऑपरेशन बारबरोसा की शुरुआत की, जिसमें सोवियत संघ में तीन मिलियन जर्मन सैनिकों को लॉन्च किया। आक्रमण ने हज़ारों कला खजाने को लूट की लूटपाट की, जिसमें शानदार एम्बर रूम भी शामिल था।